सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 20 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, अगस्त 2022 में कौन सा जिला देश का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बन गया है? तो आंसर होगा मंडला। तो मध्य प्रदेश का ये आदिवासी बहुल क्षेत्र ये देश का पहला कार्यवाहक रूप से साक्षर जिला बन गया है। अभी जिला प्रशासन ने 2020 में निवासियों को कार्यात्मक रूप से साक्षर बनाने के लिए निरक्षरता से आजादी अभियान शुरू किया था। अच्छा, किसी भी व्यक्ति को कार्यात्मक रूप से साक्षर कब कहा जाता है? जब वो अपना नाम लिख सके, चीजों को गिन सके, मतलब उसमें संख्यात्मक ज्ञान हो, और हिंदी को पढ़ सके और लिखने में वो सक्षम हो, तो ऐसे व्यक्ति को कार्यात्मक रूप से साक्षर कहा जाएगा। अच्छा, शायद आपको याद होगा इसी साल के स्टार्टिंग में हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, उन्होंने जम्मू कश्मीर के जिलों के लिए भारत का पहला जिला सुशासन सूचकांक गुड गवर्नेंस इंडेक्स लॉन्च किया था, जिसमें टॉप पे था जम्मू, सेकंड पे डोडा और तीसरे पे सांबा जिला था। चलो आप मुझे बताओ, भारत का पहला जिला कूलिंग सिस्टम ये कहां पे बनेगा? आंध्र प्रदेश के अमरावती में। और अगर आपसे पूछा जाए ना एग्जाम में कि हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला कौन सा बना, तो आंसर होगा झारखंड का जामताड़ा जिला। चलो आप तो ये बताओ, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 100% घरों को कवर करने वाला भारत का पहला जिला कौन सा बना था? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर का सांबा जिला। और देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला कौन सा बना? तो मध्य प्रदेश का बुरहानपुर जिला। अब बात तो वैसे मध्य प्रदेश की हो रही है, तो चलो मध्य प्रदेश से कुछ प्रश्न आपसे पूछता हूं। पहला पॉइंट तो आप ये याद रखना कि मध्य प्रदेश ही बनाएगा भारत की पहली साइबर तहसील। और अगर आपको याद हो तो मध्य प्रदेश में भारत की पहली hot air balloon wild life safari की शुरुआत हुई थी। कहां पे? मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में। और मध्य प्रदेश के ग्वालियर में देश का पहला ड्रोन मेले का भी आयोजन किया गया था। और मध्य प्रदेश के जबलपुर में बनेगा देश का पहला जियोलॉजिकल पार्क और दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग यानी कि तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र सोलर प्लांट, जिसकी कैपेसिटी है 600 मेगावाट, ये कहां पे बनेगा? मध्य प्रदेश के खंडवा में नर्मदा नदी पर ओमकारेश्वर बांध पे बनेगा। आपको याद है ना, मध्य प्रदेश का जो इंदौर है, भारत का पहला वाटर प्लस प्रमाणित शहर घोषित किया गया था इसे। एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट भी इंदौर में बनेगा। और मध्य प्रदेश के भोपाल में जो इसकी कैपिटल है, वहां पे स्थापित किया गया था देश का पहला ई कचरा क्लिनिक। चलो एक प्रश्न आपके लिए छोड़ रहा हूं, भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन प्लांट ये कहां पे स्थापित किया जाएगा? आप बताओ, हम बढ़ते आगे। और हाँ गाइस, एक और इंपॉर्टेंट अपडेट है आप लोगों के लिए। आप में से कई स्टूडेंट स्टैटिक जीके की कई बार डिमांड करते हैं, तो बस अब यही सोच करके कि आपका स्टैटिक वाला पार्ट कैसे मजबूत किया जाए, तो इसके लिए कुछ नया स्टार्ट कर रहे हैं। इसके लिए हम एक नई टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं।
आपको पता है अपने जितने भी टेस्ट क्विज वगैरह होती है बिल्कुल फ्री में होती है, तो ये भी बिल्कुल फ्री होगी आप सभी के लिए। और इसमें सबसे खास बात क्या है कि टॉपिक वाइज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे कि कल की बात करें तो कल मैंने एक टॉपिक स्टार्ट किया, भारत में जितने भी प्रमुख अनुसंधान संस्थाएं हैं, रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, तो उनके ऊपर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, या तो वो एग्जाम में किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हो, या ऐसे भी कई क्वेश्चन है जो एग्जाम में नहीं पूछे गए लेकिन इंपॉर्टेंट है, पूछे जा सकते हैं, तो वो क्वेश्चन कलेक्ट किए और उन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके मैंने डाल दिया। आप चेक कर लेना उसे जाकर के, लेकिन पहले पूरी बात सुन लो। कल मैंने उसके चार सेट बना करके डाल दिए, एक सेट में आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे। अब लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को भी जोड़ना चाहता हूँ, क्योंकि काम तो वर्क तो आप ही के लिए हो रहा है, मकसद आप ही की स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, आप ही की स्टैटिक नॉलेज को बढ़ाना है। तो यहाँ पे आपका रोल क्या होगा, यहाँ पे आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपका कौन सा वाला पार्ट वीक है, किस टॉपिक पे आपको सबसे पहले क्विज चाहिए। जैसे उदाहरण के तौर पे आप में से दस स्टूडेंट ने मुझे कमेंट किया, दस में से पांच लोगों ने बोला कि वॉल्केनो, ज्वालामुखी के ऊपर प्रश्न आते हैं हमारे एग्जाम में या इस संबंधित एग्जाम में, या हमारा ये वाला पार्ट कमजोर है, तो हमें तो इस टॉपिक पे क्विज चाहिए। तो फिर हम पहले ज्वालामुखी वाले पार्ट को कवर करेंगे। जो भी इससे संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं इकट्ठे करूंगा, उसके ऊपर क्विज बनाऊंगा, ताकि आप उनकी बार बार प्रैक्टिस करोगे तो वो आपको क्वेश्चंस याद हो जाएंगे। तो इस तरह से हम धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे, इससे आप सभी को बेनिफिट होगा। क्योंकि स्टैटिक जीके में क्या होता है, जब आप कोई बुक वगैरह खोलते हो तो एक टॉपिक की आपने क्विज लगा ली, फिर दूसरा टॉपिक भी आपको मिल जाएगा, अरे इसकी भी लगा लेता हूँ, उसका भी लगा लेता हूँ, तो एक ही साथ में सब कुछ दिमाग में डालना चाहोगे तो कचरा हो जाता है। तो हम धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। हर टॉपिक पे आपको दो तीन दिन मिलेंगे, हर दो तीन दिन में एक नया टॉपिक हम कवर करेंगे। जैसे मैंने कल रिसर्च इंस्टीट्यूट्स जितने भी भारत में इंपॉर्टेंट है, जो भी वहां से भी वहां से संबंधित प्रश्न बने आपके एग्जाम में या जो मुझे इंपॉर्टेंट लगे उनका मैंने क्विज बना दिया। अब एक दो दिन तक अगले टॉपिक के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो मैं इकट्ठे करूंगा, उसको बनाऊंगा, डालूंगा। ये मेरा काम होगा। आप लोगों का काम होगा पुराने वाले टॉपिक को दो चार बार आप कर लें ताकि वो टॉपिक आपका अच्छे से कवर हो जाए। अब जैसे नया टॉपिक मैं डाल दूंगा, फिर एक दो दिन आपको मिलेंगे, आराम से तीन चार बार उसको कर लो, क्योंकि मुझे अगले टॉपिक को सर्च करने में, क्वेश्चन इकट्ठे करने में फिर कुछ समय लगेगा, एक या दो दिन का। उधर मेरा काम मैं करता रहूंगा और इधर आपका काम आप करते रहना। इस तरह से आपके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कवर हो जाएंगे। अब आप नीचे कमेंट करने जाओ उससे पहले मेरी बात सुन लो। एक बार crack EXAM Application खोलना, होम पे आपको स्टैटिक जीके क्विज वाला सेक्शन मिलेगा, उसको खोल करके देखना। पहले से भी कुछ टॉपिक्स वहां पे कवर्ड है तो आप देख लेना, कहीं आपके टॉपिक उसमें तो नहीं आते ना। जैसे आप मुझे अब कमेंट करना चाहोगे कि नेशनल पार्क पे चाहिए, तो नेशनल पार्क की क्विज बनी हुई है, तो लिखने का कोई मतलब नहीं है, तो एक बार पहले वहां जाके चेक कर लेना। उसमें अगर उस लिस्ट में अगर आपका टॉपिक नहीं है तो फिर मुझे कमेंट करना। और अगर मेहनत अच्छी लगे तो लाइक करके शेयर जरूर करना। नीचे एक कमेंट करके मैं छोड़ दूंगा तो उसी के रिप्लाई में आपको सारे अपने टॉपिक्स डालने हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
चलो बताओ, अगस्त 2022 में यूईएफए महिला चैंपियंस लीग में खेलने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर कौन बनी है? तो आंसर होगा मनीषा कल्याण। तो मनीषा कल्याण यूईएफए महिला चैंपियंस लीग में खेलने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर बन गई हैं। उन्होंने एंगोमी साइप्रस में यूरोपीय क्लब प्रतियोगिता में अपोलोन लेडीज फुटबॉल क्लब के साथ अपने खेल करियर की शुरुआत की। अच्छा, इनके नाम से आपको जरूर कुछ याद आ रहा होगा। अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ा था कि 2021-22 के सीजन के लिए ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुना गया था मनीषा कल्याण को, और पुरुषों में किसे चुना गया था? सुनील छेत्री को। और अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि पिचासी सालों में पहली बार फीफा ने भारतीय फुटबॉल महासंघ को निलंबित कर दिया। और बताओ अभी यूईएफए सुपर कप 2022 का फाइनल मुकाबला किसने जीता? तो आंसर होगा रियल मैड्रिड ने। और अभी आपको पता है South Asian Football Federation under 20 championship 2022 जो कि अभी कलिंगा स्टेडियम उड़ीसा में हुई थी, इसको भारत ने जीता है बांग्लादेश को हरा करके। और 75वीं संतोष ट्रॉफी को किसने जीता 2022 की? संतोष ट्रॉफी याद रखना, इसका संबंध पूछेंगे तो फुटबॉल से है। इसको जीत लिया अभी केरल ने पश्चिम बंगाल को हरा करके। और इस साल जो फीफा वर्ल्ड कप 2022 है ये कतर दोहा में होगा, जिसका ऑफिशियल स्पॉन्सर बाईजूस है। इसका मैस्कॉट यानी कि शुभंकर है लाइब। और अगले 2026 वाले फीफा वर्ल्ड कप तीन देशों में होंगे, अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा में। और वैसे तो देखो अंडर 17 महिला फीफा वर्ल्ड कप 2022 ये भारत में होने वाले हैं, लेकिन जैसा कि आपको पता है अभी हम अभी हमें निलंबित कर दिया तो कुछ पक्का कह नहीं सकते, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। कुछ कप्स मैं बता रहा हूँ, ट्रॉफीज बता रहा हूँ, वो याद रखना, जैसे कि Durand cup, Kalinga cup, Rovers cup, sir Ashutosh Mukherjee trophy हो गया, बीसी रॉय ट्रॉफी हो गया, सुब्रोतो कप हो गया। इन सब का संबंध आपसे पूछेंगे तो आंसर होगा फुटबॉल। ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ हाल ही में किस राज्य में दही हांडी को मिलेगा खेल का दर्जा? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में दही हांडी को साहसिक खेल का दर्जा मिलेगा। यही नहीं, इस खेल में भाग लेने वाले गोविंदाओं को सरकारी नौकरियां भी दी जाएगी। आपको पता है इस उत्सव में क्या होता है? ऊपर रस्सी के सहारे हवा में एक मटकी जिसमें दही भरा रहता है उसको लटका देते हैं और फिर नीचे से मानव पिरामिड बना करके एक के ऊपर एक चढ़ के उसको फोड़ा जाता है। इसे ही कहते हैं दही हांडी। इसका आयोजन जन्माष्टमी के अवसर पे किया जाता है। और आप सभी को हैप्पी जन्माष्टमी, नंद के आनंद भयो, जय कन्हैया लाल की। तो भैया अभी महाराष्ट्र सरकार ने दही हांडी समारोह के तहत बनाए जाने वाले मानव पिरामिड को साहसिक खेल की पहचान देने का फैसला किया। और अभी वहां के मुख्यमंत्री जो एकनाथ शिंदे हैं उन्होंने ये भी कहा कि मानव पिरामिड बनाने के दौरान अगर किसी प्रतिभागी का दुर्भाग्यपूर्ण मृत्यु भी हो जाता है, जैसे गिर गिर वगैरह जाते हैं, उस कारण किसी कारणवश मृत्यु हो जाती है, तो उसके परिवार को 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। अगर ज़्यादा ही गंभीर रूप से घायल हो जाता है तो ऐसे को 7 लाख रुपए दिए जाएंगे। और मामूली अगर चोटें आती है, मामूली घायल होता है तो उसको 5 लाख रुपए दिए जाएंगे।
ये आप ध्यान रखना। चलो आप मुझे बताओ, छत्तीसवें नेशनल गेम्स राष्ट्रीय खेल जो होंगे इस साल कहाँ पे होंगे? तो आंसर होगा गुजरात में होंगे। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का पांचवा संस्करण अगर आपसे पूछे तो ये होगा मध्य प्रदेश के भोपाल में। अभी चौथा संस्करण कहाँ पे हुआ था? पंचकुला हरियाणा में हुआ था, जिसका शुभंकर था धाकड़, जीता उसको हरियाणा ने ही। और राष्ट्रीय खेल दिवस अभी हम मनाने वाले हैं 29 अगस्त को। अच्छा, दही से एक प्रश्न बनता है आपके साइंस में कि दही में कौन सा बैक्टीरिया पाया जाता है? लैक्टोबैसिलस, याद रखना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा फिर बताओ, अभी हाल ही में देश की पहली double decker AC electric bus ये कहां पे शुरू हुई? तो आंसर होगा मुंबई। हमारे केंद्रीय सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्री कौन है? नितिन गडकरी। अभी उन्होंने मुंबई में देश की पहली electric double decker air conditioner bus को शुरू किया है। तो याद रखना, इसे स्विच मोबिलिटी ने बनाया है और ये पुराने जमाने में जो डबल डेकर बस चलती थी उसी के डिजाइन में बनाई गई है। तो इस तरह की टोटल 900 बसें चलेगी मुंबई में। इसमें एक बार में कितने पैसेंजर बैठ पाएंगे? तो 90 पैसेंजर बैठ पाएंगे। अच्छा, आपको याद होगा उड़ीसा की सार्वजनिक परिवहन सेवा है मो बस, उसको अभी United Nation Public Service Award से सम्मानित किया गया। चलो मुझे बताओ अभी किस राज्य ने नारी को नमन योजना शुरू की? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। इसमें होगा क्या, वहां के राज्य की जो महिलाएं हैं उनको राज्य की बसों में 50% छूट मिलेगी किराए में। और आपको याद होगा डिजिटल टिकट सिस्टम से लैस बस सर्विस शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य भी कौन सा बना था? महाराष्ट्र बना था। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताओ, अगस्त 2022 में किस देश के राष्ट्रपति ने नवजात बच्चों के लिए देश के पहले मानव दुग्ध Bank की शुरुआत की? तो आंसर होगा नेपाल। तो अभी नेपाल की जो प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी, उन्होंने एक मातृत्व और महिला अस्पताल में देश के पहले मानव दुग्ध Bank का उद्घाटन किया। तो इस अस्पताल में स्थापित मानव दुग्ध Bank अमृत कोष में महिलाओं से दान में मिले मानव दूध को कलेक्ट करके, पॉस्चराइज करके वह इसकी जांच और भंडारण की सुविधा उपलब्ध कराएगा। अच्छा, इसी से संबंधित एक प्रश्न अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत का पहला मानव दुग्ध Bank ये कहां पे स्थापित किया गया था? मुंबई में। और ये भारत का ही नहीं, उस वक्त एशिया का पहला था। कब की बात है? 1989 की बात है। वैसे दूध से एक सिंपल सा बेसिक प्रश्न पूछूंगा, नेशनल मिल्क डे सभी जानते हो, डॉक्टर वर्गीस कुरियन के जयंती पे मनाते हैं, जिन्हें सफेद क्रांति का जनक कहा जाता है। कब कब डेट तो बताओ? 26 नवंबर को, जिस दिन संविधान दिवस भी मनाते हैं। और वर्ल्ड मिल्क डे 1 जून को। अच्छा, जम्मू कश्मीर का पहला दूध गांव कौन सा बना? जेरी। और अभी आपको याद होगा केरल सरकार ने अंडे और दूध योजना शुरू की थी, जिसमें आंगनबाड़ी के जो बच्चे होते हैं उनको अंडे और दूध मिलेंगे, 3 से 6 साल तक के बच्चे, ये याद रखना। और इसी तरह से अभी राजस्थान ने मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना शुरू की थी, जिसमें कक्षा 1 से लेकर 5वीं तक के बच्चों को डेढ़ सौ एम एल और छठी से लेकर आठवीं तक के बच्चों को दो सौ एम एल दूध दिया जाएगा। अच्छा, नेपाल की बात है तो ये रहा मैप में नेपाल, कैपिटल इसकी क्या है? काठमांडू है, करेंसी है नेपाली रुपया। और सार्क का हेडक्वार्टर आपको यहीं पे मिलेगा, काठमांडू नेपाल में। और हम नेपाल के साथ कौन सी एक्सरसाइज करते हैं? सूर्य किरण नाम की एक्सरसाइज। अच्छा, अभी नेपाल की एक ट्रांसजेंडर कार्यकर्ता का नाम न्यूज में था क्योंकि अभी इनको international women of courage award मिला था। क्या नाम है? भूमिका श्रेष्ठ। ये नाम याद रखना। बढ़ते आगे। अच्छा, फिर बताइए, हाल ही में विश्व मानवतावादी दिवस वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 19 अगस्त को। तो हर साल 19 अगस्त को विश्व मानवतावादी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इसे मनाने का उद्देश्य क्या है? उन लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित करना जिन्होंने सभी बाधाओं के खिलाफ मानवतावादी सेवा के लिए अपने प्राणों की आहुति दी। पहली बार इसे 2009 में मनाया गया। अच्छा, इस दिन को इराक में संयुक्त राष्ट्र के विशेष प्रतिनिधि सर्जियो विएरा डी मेलो की याद में मनाया जाता है, जो 2003 में बगदाद में एक बम हमले में मारे गए थे। इस बार की थीम की हम बात करें जो हमारे काम की है, वो है इट टेक्स अ विलेज. वैसे 19 अगस्त को वर्ल्ड फोटोग्राफी डे भी मनाते हैं। अब देखो, यहाँ पे एक प्रश्न मैं आपको बता रहा हूं जिससे आप कंफ्यूज हो सकते हो। जैसे हमने कहा विश्व मानवतावादी दिवस, तो ये होता है 19 अगस्त को। लेकिन अगर एग्जाम में पूछा जाए अंतरराष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो कंफ्यूज हो जाओगे। वो होता है 10 दिसंबर को, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे। तो ये आप जरूर ध्यान रखना। बाकी देखो, इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है और जब भी डे वाला क्वेश्चन आता है उस महीने के सारे इंपॉर्टेंट डेज को हम लोग रिवाइज करते हैं। मानते हो? मानते हो तो आज मैं आपको रिवाइज नहीं कराऊंगा, आज आप खुद से कोशिश करो कमेंट बॉक्स में अगस्त के सारे इंपॉर्टेंट डेज लिखने की। हम बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन एक पायलट परियोजना के आधार पर किस राज्य में स्टील स्लैग रोड का निर्माण करेगा? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ये अरुणाचल प्रदेश में स्टील स्लैग से बनी रोड बनाएगा। ये स्टील स्लैग रोड इस तरह की पहली परियोजना होगी और ये रोड भारी बारिश और प्रतिकूल जलवायु परिस्थितियों का सामना करने में भी सक्षम होगी। स्टील स्लैग मतलब स्टील का जो कचरा होता है, स्टील के जो प्लांट्स होते हैं, तो एक्स्ट्रा जो स्टील का कचरा निकलता है वो किसी काम नहीं आता, किसी यूज नहीं आता। तो अब उससे सड़क बनाई जा रही है, उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। आपको याद होगा कुछ समय पहले हमने कहा था कि बताओ किस शहर में भारत की पहली स्टील सड़क बनी थी, चाहे वो एक किलोमीटर लंबी थी लेकिन बनी कहाँ पे थी, तो हमने पढ़ा था गुजरात के सूरत में बनी थी। अब बात अरुणाचल प्रदेश की है तो ये रहा मैप में अरुणाचल प्रदेश, कैपिटल इसकी ईटानगर है, गवर्नर है बीडी मिश्रा और मुख्यमंत्री कौन है? पेमा खांडू है। अच्छा अरुण अच्छा अरुणाचल प्रदेश का राज्य पक्षी कौन सा है? ग्रेट हॉर्नबिल है।
और अरुणाचल प्रदेश की अभी राज्य तितली कौन सी बनी थी? केसर हिंद। अरुणाचल प्रदेश ने आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागवानी योजना भी शुरू की थी। और अभी हमने पढ़ा है कि भारत में पहली बार वेनेडियम के भंडार कहां पे मिले? अरुणाचल प्रदेश के पापुम पारे जिले में। और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में क्या बताया गया था कि भारत में जितना भी ग्रेफाइट है उसका 35% केवल आपको अरुणाचल प्रदेश में मिल जाएगा। और अभी असम और अरुणाचल प्रदेश ने सीमा विवाद को सुलझाने के लिए नामसाई घोषणा पत्र पर भी हस्ताक्षर किए थे। और अभी अरुणाचल प्रदेश के तीसरे एयरपोर्ट का नाम क्या रखा गया? डोनी पोलो एयरपोर्ट। बाकी देखो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे, स्थापना होती है 1960 में। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? राजीव चौधरी है। और अभी अगर आपसे पूछूं कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर कौन बनी थी? वैशाली हिवासे बनी थी। और आपको याद हो तो रोड ऑर्गेनाइजेशन ने लद्दाख में 19,000 फीट ऊंचाई पर उमलिंग ला दर्रे पर एक सड़क बनाई थी, जिसके लिए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन को वर्ल्ड रिकॉर्ड सर्टिफिकेट भी मिला था, दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क बनाने के लिए। चलो एक प्रश्न का उत्तर दो, ये जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है किस मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है? ये डिफेंस मिनिस्ट्री रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। अब रोड समझ के सड़क व परिवहन राजमार्ग मंत्रालय मत कर देना, ये ध्यान रखना पॉइंट। बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, अगस्त 2022 में बजाज इलेक्ट्रिकल्स के एमडी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अनुज पोद्दार को। तो बजाज इलेक्ट्रिकल्स ने अपने कार्यकारी निदेशक अनुज पोद्दार को एमडी सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। एक्चुअली में कंपनी ने अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के पद को अलग-अलग कर दिया। पहले ये दोनों पद एक ही व्यक्ति संभाल रहे थे, शेखर बजाज। तो अब अध्यक्ष तो वही रहेंगे शेखर बजाज, पर मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया अनुज पोद्दार को। ये पिक्चर है। बाकी आप जानते हो अभी यूनिटी स्मॉल फाइनेंस Bank के एमडी सीईओ बने थे इंदरजीत कैमोत्रा। ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के मैनेजिंग डायरेक्टर बने थे राजर्षि गुप्ता। अच्छा मुझे बताओ, ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? ये बताओ, होमवर्क प्रश्न है आपका। और आशीष कुमार चौहान अभी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के एमडी सीईओ बने थे। अगर मैं पूछूं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के एमडी सीईओ कौन बने थे, तो आंसर क्या होगा? एस एस मुंदड़ा। याद रखना, बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अगस्त 2022 में किस केंद्रीय मंत्री ने एक्वा बाजार Application को लॉन्च किया? तो आंसर होगा पुरुषोत्तम रूपाला। हमारे मत्स्य पालन और पशुपालन मंत्री हैं ये पुरुषोत्तम रूपाला, जिन्होंने अभी एक्वा बाजार नाम से एक Application को लॉन्च किया है। यह Application मछली किसानों और हितधारकों को मछलियों के लिए बीज, चारा, दवाएं और मछली पालन के लिए आवश्यक जितनी भी सेवाएं हैं उनको उपलब्ध करवाएगी। तो इस Application को किसने बनाया?
ICAR Central Institute of Fresh Water Aquaculture में। अच्छा, ICAR कुछ याद आया? अभी इसकी पहली महिला अध्यक्ष का नाम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन है वो? चलो उनका नाम आप ही बताओ, और इनके नाम से आप मुझे बताओ कि हमने इसको कैसे याद किया था, इसका नाम आप किस चीज से लिंक कर पाते हो। बाकी पुरुषोत्तम रूपाला से याद आएगा, अभी भारत के पहले पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन का इन्होंने उद्घाटन किया था, कहाँ? नई दिल्ली में। और अगर आपसे पूछे ना कि भारत का पहला मत्स्य पालन व्यवसाय इंक्यूबेटर ये कहाँ पे, ये कहाँ पे लॉन्च किया गया, तो आंसर होगा गुरुग्राम में। और बताओ भारत के पहले ई मछली बाजार Application फिश वाले को किसने लॉन्च किया था? असम ने, असम सरकार। देखो यहां से आपको एक और पॉइंट याद कराऊंगा कि 2023 में जो India international sea food show होगा, जो कि इसका 23वां संस्करण होगा, वो याद रखना कहां पे होगा? कोलकाता में। बाकी आप याद रखना नेशनल फिश फार्मर्स डे वो 10 जुलाई को मनाया जाता है। और अभी दुनिया के मीठे पानी की सबसे बड़ी मछली ये कहां पे पकड़ी गई थी? कंबोडिया में। वो एक स्टिंगरे मछली थी। तो ये सारे आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, सारे याद रखने हैं आपको। बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए, अभी अगस्त 2022 में केंद्रीय गृह सचिव का कार्यकाल अभी एक साल के लिए बढ़ा दिया गया, नाम बताइए। अजय कुमार भल्ला, भल्लाल देव वाले भल्ला। तो हमारे केंद्रीय गृह सचिव हैं ये अजय कुमार भल्ला, और पिछली बार भी 2021 में भी इनका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ाया गया था और अभी एक बार फिर से एक साल के लिए बढ़ा दिया गया। अब ये 22 अगस्त 2023 तक अपने पद पर बने रहेंगे, हो सकता है फिर बढ़ा दें। ये 2019 में गृह सचिव बने थे। गृह मंत्री आप जानते ही हो कौन है? अमित शाह। आपको याद होगा कल हमने पढ़ा था drugs controller general of India VG Mohan, VG Somani है। अभी इनका कार्यकाल भी 3 महीने के लिए बढ़ा दिया गया। और वैसे हमारे भारत के इलेक्ट्रॉनिक व आईटी सचिव कौन है? क्योंकि इनका नाम न्यूज में था, अलकेश कुमार शर्मा। अभी इनको संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन ने 10 सदस्यीय internet governance forum leadership panel में नियुक्त किया था। आप जानते हो कैबिनेट सचिव का कार्यकाल भी अभी एक साल के लिए बढ़ा गया है, उनका नाम क्या है? राजीव गौबा है। और हमारे केवीआईसी के नए प्रमुख कौन बने? मनोज कुमार। चलो कुछ नाम मैं आपसे पूछूंगा। प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने? अजय कुमार सूद। मुख्य आर्थिक सलाहकार अनंत नागेश्वरन। और अभी भारत के नए विदेश सचिव कौन बने थे? विनय मोहन क्वात्रा। दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना। और हमारे रेलवे बोर्ड के चेयरमैन और सीईओ का नाम है विनय कुमार त्रिपाठी। बाकी अभी पीएमओ की नई निदेशक बनी थी श्वेता सिंह। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था केन्या के नए राष्ट्रपति कौन बन गए, तो आंसर होगा विलियम रूटो। तो आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। जाने से पहले फिर से याद दिला रहा हूं, अगर कंटेंट अच्छा लगता है, मेहनत अच्छी लगती है तो चैनल को शेयर तो करना ही है। जिस तरह से मैं आपको आगे बढ़ाने में लगा हुआ हूँ, पूरी मेहनत कर रहा हूँ रात दिन, यूट्यूब में हमारा चैनल बहुत पीछे है, तो आप इसको थोड़ा आगे बढ़ाने के लिए पुश तो कर ही सकते हो, शेयर तो कर ही सकते हो। अपने स्टडी ग्रुप में प्लीज शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, और एक बार क्विज लगा लेना जो मैंने बता दिया आपको, कमेंट करके बता देना अपने टॉपिक्स। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।